हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे क्लास फोर्थ का chapter number five, the way the world looks. जैसे कि आपने जो है पहले ही किया है क्लास थर्ड में where to look from. So उसमें क्या था कि आपको कुछ चीज़ें दी हुई थी, आपको उनका साइड बताना था कि आप उनको कहाँ से देख रहे हो, साइड व्यू है उनका, टॉप व्यू है या फिर फ्रंट व्यू है। सो, इसी तरह से यही सब चीज़ें जो है इस चैप्टर में भी होंगी, उससे थोड़ा सा एडवांस होगा ये। तो let's start it. Gappu's air journey. So ये एक चूहा है, उसका नाम उन्होंने गप्पू बोला है और उसकी जो है एयर जर्नी कैसी है वो बता रहे हैं। Gappu was a brave little mouse. One day he saw children playing with a huge gas balloon. The balloon went up and touched the roof. Gappu was thrilled. He got an idea. Next day when the children went to school, Gappu climbed up the string of the balloon. He could see the blades of the fan from above. वो क्या था, गैस का एक बलून है और बच्चे उससे खेल रहे थे, तो वो बलून जो है ऊपर देखो, गैस का एक तो नॉर्मल हम जो फूक से भरते हैं, मतलब फूक मारते हैं और बलून को जो है ब्लो करते हैं, और एक दूसरा होता है गैस वाला, वो क्या होता है वो ऊपर चले जाते हैं अपने आप, जैसे आप उनको छोड़ोगे तो वो ऊपर चले जाते हैं। तो सेम ऐसे ही एक बलून से बच्चे वहाँ पर खेल रहे थे उनके रूम में, तो और उसकी स्ट्रिंग थी लंबी सी। तो गप्पू का मन किया कि वो भी मतलब उसका वो सब चीज़ें देख के ना वो बहुत ये हो गया था कि ये कैसे बलून ऊपर चला गया या फिर ये कैसे हो रहा है। सो जब बच्चे स्कूल चले गए नेक्स्ट डे, तो उसने क्या किया, उस स्ट्रिंग का सहारा लेकर और उस बलून के ऊपर चला गया। तो बलून के ऊपर जाते ही उसने क्या देखा, सबसे पहले ब्लेड्स देखे फ़ैन के, क्योंकि वो छत के ऊपर था, छत के ऊपर तो वो जा नहीं सकता, वहाँ तक वो जाके अटक गया। Oh this there is so much dirt on this blades. और ब्लेड पर क्या था, बहुत ज़्यादा गंदगी थी। From below they look so clean, लेकिन जब मैं नीचे से देखता हूँ तो वो तो बहुत क्लीन दिखते हैं, लेकिन अभी ऊपर आके देखा है तो वो क्या हो गया, बहुत डर्ट है वहाँ पर। Draw how the fan look from below. अब आपको ड्रॉ करना है कि नीचे से वो फ़ैन आपको कैसा दिखाई देगा। सो, नीचे से जैसे दिखाई देता है वैसे आपको यहाँ पर ड्रॉ कर देना है उसको। Then Gappu looked down. He could see the bed, chair, one table with books on it and the other table with the bottle, jug and fruits. So उसको देखो ये सब चीज़ें दिख रही हैं। यहाँ पर फ्रूट्स रखे हुए हैं, एक टेबल है, यहाँ पर बुक्स रखे हैं, दो चेयर्स रखी हैं और ये एक बेड रखा है। सो ये सब चीज़ें जो हैं उसे दिखाई दे रही हैं। Look for these things in the photo. So जो चीज़ें उन्होंने बताई हैं वो सब चीज़ें हमें यहाँ पर देखनी है। ये जग हो जाएगा, ये फ्रूट है, ये बुक्स हैं, ठीक है, और ये आपकी दो चेयर्स हो गई। That stupid Chinki is looking for cheese. वो बोल रहा है कि चिंकी जो है चीज़ के लिए देख रही है, मतलब ढूंढ रही है। Can't even see it is kept on the top of the jug. क्या उसे दिखाई नहीं दे रहा कि वो तो जग के ऊपर रखी है, लेकिन उसे कैसे दिखेगा क्योंकि चिंकी का है, नीचे है, तो नीचे से वो ऊपर की चीज़ नहीं देख सकती, लेकिन गप्पू क्या है, ऊपर है तो उसे ईजिली वो सब चीज़ें दिखाई दे रही हैं। तो जैसे उसमें था कि अगर आप ऊपर से कोई चीज़ देख रहे हो तो कैसी दिखती है, मतलब आपका chapter number one class third में where to look from, same यहाँ पर है। जब वो ऊपर है तो उसको कैसे वो सब चीज़ें दिख रही थी, और जब नीचे था तो कैसे दिखती थी।
Can you think why Gappu could see the cheese on the jug but Chinki could not? अब आप बता सकते हो कि गप्पू को वो चीज़ दिखाई दे रही है कि वो जग के ऊपर रखी है, लेकिन चिंकी को नहीं दिखाई दे रही। तो क्यों नहीं हो रही? बिकॉज़ गप्पू का है वो बिल्कुल ऊपर है, छत से लटका हुआ है, और चिंकी का है टेबल के नीचे। अब देखो चूहा कितना होता है, छोटा सा होता है, तो टेबल के नीचे उसे टेबल के ऊपर की चीज़ नहीं दिखाई देगी, इसलिए चिंकू को, चिंकी को नहीं दिखाई दे रहा और गप्पू को दिखाई दे रहा है। When I run around in my house it's look so big but from here it's look so small, how is that? So अब जैसे वो नीचे होते हैं तो ये देखो इतने से छोटा सा चूहा होता है तो इधर उधर घूमता है तो उसको वो बहुत बड़ा लगता है, लेकिन अब जैसे ही वो ऊपर गया तो उसको सब चीज़ें दिखाई दे रही हैं, तो इसकी वजह से उसे क्या लग रहा था, वो घर अभी छोटा लग रहा था, लेकिन जब नीचे होते तो उसे वो घर क्या होता है, बहुत बड़ा लगता है। Now just then a strong wind push the balloon out of the room. तभी क्या हुआ, एक, अ, जो है विंड आई, मतलब एक ज़ोर से हवा आई और बलून को बाहर ले गई। The balloon flew up and Gappu started going up in the sky. अब क्या हुआ, बलून उड़ गया, बाहर गया तो वो और भी ऊपर उड़ेगा और ऊपर जाना शुरू किया स्काई में। As he look down he could see his house. अभी तक उसे रूम दिखाई दे रहा था लेकिन अब उसे घर भी दिखाई दे रहा है। As he went higher he could see things around his house. अब जैसे जैसे वो ऊपर जाएगा तो बाकी की चीज़ें भी उसे दिखनी शुरू हो जाएंगी। तब उसे हाउस के आसपास की चीज़ें जैसे कि park, gurdwara, railway line, a sweet shop and Suhasini's house with a big water tank on its roof, वो सब उसे वहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब देखो वाटर टैंक कहाँ है, यहाँ पर, तो ये क्या है, सुहासिनी का घर है। Now what is that, who is that on the railway track? It is that fat cat Monty. हा हा हा, from here it's look like a big white mouse. क्या वो जो है रेलवे ट्रैक पर उसे जो है कैट दिखी है, तो वो बोल रहा है कि क्या ये वो मोंटी है, बिग जो बड़ी सी मोटी सी कैट है वही है, यहाँ से तो वो भी एक छोटे से चूहे की तरह लग रही है। This must be gurdwara where Amarjeet goes every day. और ये क्या है, गुरुद्वारा है जहाँ पर अमरजीत हर रोज जाता है। I did not know there is a sweet shop. मुझे पता ही नहीं था कि यहाँ पर एक स्वीट शॉप भी है, ये वाली यमी। मीन्स जैसे जैसे वो ऊपर जाता है उसे वो सब चीज़ें दिखाई देने लग रही हैं जो घर के आसपास है। अब आपको क्या करना है, इमेजिन करना है आपको क्लासरूम कि ऊपर से वो कैसा ड्रॉ दिखेगा, and try to draw it and mark the benches, black board, doors and windows. और ये सब चीज़ें भी आपको मार्क करनी है। अगर आपने देखा हो तो क्लास थर्ड में जो आपका चैप्टर है first where to look from, उसमें ऑलरेडी जो है एक कैट होती है वो पीप कर रही होती है, मतलब, अ, खिड़की से देख रही होती है और उसको रूम किस तरह से दिखाई दे रहा होता है। सो, उसी तरह से आप भी बना सकते हो। अब देखो ऊपर से देखोगे तो यहाँ पर आपका वो रहेगा, बोर्ड होगा, या विंडोज़ हो सकती है, यहाँ पर आपका डोर होगा और ये बेंचेस लगे होंगे।
और ये जो है टेबल होगा टीचर का और यहाँ पर टीचर खड़े होंगे और आपको क्या दिखेगा, सिर्फ बच्चों के जो हेड हैं वो ही आपको दिखाई देंगे। सो इस तरह से आप उसको ड्रॉ कर सकते हो। Now the balloon went up, went up, up, up and up. Gappu went kept wondering how big the world is. अब जैसे जैसे वो ऊपर जा रहा था उसे बहुत सारी चीज़ें दिखाई दे रही थी, तो वो सोच रहा था कि इतना कितना बड़ा वर्ल्ड है जो कंप्लीट ही नहीं हो रहा। Now he could see lots of houses, streets, roads and buses. अब उसे बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर दिखाई देने लगी। Wow, is this a train looking like a long box from air? क्या ये ट्रेन है जो एक बॉक्स की तरह हमें दिखाई दे रही है, ये वाली जो एक जो है लंबे से बॉक्स की तरह मुझे दिखाई दे रही है। These cars and buses look so small from there, just like toys. और ये कार और बसेस तो ऐसे लग रही हैं जैसे छोटे छोटे टॉयज़ होते हैं ना, इतने छोटे छोटे दिख रहे हैं मुझे। And people also look like ants. और पीपल जो है चींटियों की तरह छोटे छोटे दिख रहे हैं, मतलब वो जैसे जैसे ऊपर जा रहा है चीज़ें छोटी होती जा रही हैं। Suddenly there was loud sound fart. The balloon burst and started falling down and down and everything start looking bigger and bigger. धप। अभी क्या हुआ, जैसे जैसे वो ऊपर जा रहा था उसका बलून जो एकदम से फट गया और जैसे ही वो बलून फटेगा तो क्या होगा, वो नीचे आना शुरू होगा। अब नीचे आएगा तो जैसे उसको चीज़ें छोटी छोटी दिख रही थी ना, अब नीचे आ रहा है तो सारी चीज़ें उसके लिए बड़ी होती जा रही हैं और एकदम से वो गिर जाता है। Gappu fell down on the railway track. और कहाँ गिरा वो? रेलवे ट्रैक पर। वहाँ कौन था? वो जो फैट कैट थी उनकी मोंटी, वो वहीं पर था। He ran to save himself from the cruel Monty, who ran after Gappu and the other rats on the railway track. तो जैसे ही गप्पू ने देखा, सॉरी मोंटी ने देखा, जो फैट कैट है उसने देखा कि गप्पू वहाँ पर गिर गया है, तो वो उसे पकड़ने के लिए भागा और जो बाकी चूहे थे उनको भी। When Gappu saw the railway track from above it's look like this. जब वो ऊपर से देख रहा था उसको ऐसा दिखाई दे रहा था railway track. But when he fell down, लेकिन जब वो नीचे गिरा तो उसे रेलवे ट्रैक ऐसा दिखाई दे रहा था। So things look so different when you look at the them from the top and the from the side. So ऐसी ही चीज़ें जो हैं अलग अलग दिखाई देती हैं जब आप उनको ऊपर से देखते हो या साइड से देख रहे हो या फ्रंट से देखते हो। सो, हर चीज़ का जो है व्यू अलग हो जाता है जैसे जिस तरीके से आप उसको देखोगे। Now look at these pictures and discuss why things look wide at the big end at this end but narrow at the small of the other end. अब आपको बताना है कि ये चीज़ें हमें स्टार्टिंग में तो इतनी बड़ी दिखाई दे रही है, लेकिन जैसे जैसे ये दूर जाती हैं, मतलब यहाँ से देखो इनकी विड्थ कितनी है, और जैसे जैसे ये दूर की तरफ जा रही थी उनकी विड्थ कम हो जाती है, जैसे यहाँ से यहाँ तक देखो, तो ये क्यों होता है? सो, ये हमें क्यों दिखाई देता है? Because of the distance. अब ये चीज़ को हम पास से देख रहे हैं, वो चीज़ क्या है हमारी बहुत दूर है, तो जो चीज़ दूर होती है वो हमें छोटी दिखाई देती है और जो पास होती है वो हमें एक्चुअल साइज़ में दिखाई देती है। जैसे कि अब ये जो गप्पू था वो जैसे ऊपर गया तो उसको चीज़ें छोटी छोटी दिखाई दे रही थी, आंट या फिर घर या फिर जो रेलवे रेल थी वो भी उसको छोटी दिखाई दे रही थी। लेकिन जैसे जैसे हम नीचे आती है वो चीज़ हमारे पास आती है तो हमें वो चीज़ अपने एक्चुअल साइज़ में दिखना शुरू हो जाती है। तो इसलिए जब हम उनको पास से देखते हैं तो वो बड़ी होती है, ब्रॉड होती है, वाइड होती है। जैसे जैसे वो दूर होती जाती हैं, मतलब उनका डिस्टेंस हमारे आंखों से दूर होता जाता है, तो हमको नैरो दिखाई देती है, यानी कि स्मॉल दिखाई देती है। Now match two views of the same pose. ये एक पोज दिया है और ये कहाँ का है, this is the top view. Top view है, वो योगा कर रही है, तो आपको बताना है इनमें से कौन सा फोटो है जो इसका ही है। मीन्स ये टॉप व्यू था तो उन्होंने साइड में से एक और फोटो लिया है, तो आपको बताना है कि कौन से वाला इनका फोटो है। सो, आपको देखो क्या करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल इसका हेड जो है आप सेम पोजीशन भी आप करके देख सकते हो, इसका हेड जो है वो इस तरफ है, तो इनमें देखो कौन से में है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, this one. इसमें जो है इसका हेड जो है आपका राइट साइड में रहेगा, बाकी में कहाँ है, लेफ्ट साइड में है, तो इस वजह से ये नहीं होगा। बाकी आपकी इनकी जो हैंड की या जो इनके पाँव की पोजीशन है वो सब भी आप चेक कर सकते हो, तो उसमें भी आपको पता चल जाएगा। Now next, there are two different views of the same bowl. अब देखो ये जो है बाउल को इन्होंने सीधा रखा और यहाँ पर उल्टा कर दिया। In which photo are the bowl upside down. अब कौन से वाले फोटो में जो बाउल्स हैं वो अप साइड एंड डाउन है, सो कौन से वाले में है वो, इस वाले में जो third number sorry second number वाला है, इसमें अपसाइड डाउन है, ठीक है, ऊपर से नीचे की तरफ लगे, मीन्स उल्टे रखे हुए हैं। Now look at the side view. अब इनका साइड व्यू भी दिखा दिया आपको कि ये इनका साइड व्यू है। Now draw lines to match the side view with the top view. अब देखो a pipe and a funnel, यहाँ पर आपको ये दो चीज़ें दी हैं, टोटल जा रहे हैं लेकिन है दो ही चीज़ों की पिक्चर, एक का आपको टॉप व्यू दिया और एक का आपको साइड व्यू दिया, तो आपको उन दोनों को मैच करना है। सो ये इसका हो जाएगा और ये इसका हो जाएगा, टॉप व्यू और साइड व्यू। अब आपको जो है कुछ पिक्चर्स ड्रॉ करनी है of a shoe from the side, top and front. अब शू की पिक्चर ड्रॉ करनी है आपको साइड से, टॉप से एंड फ्रंट से। देखो टॉप अगर आप फ्रंट से देख रहे हो तो वो सिर्फ आपको इस तरह से दिखेगा, क्योंकि आपको सिर्फ सामने से वो दिखेगा, तो सामने तो आपको शू में यही दिखेगा और कुछ नहीं दिखेगा। अगर साइड से आप उसको देख रहे हो तो साइड से आपका शू इस तरह से दिख सकता है आपको, साइड से आपका शू आपको इस तरह से दिख सकता है। अब है टॉप से, अब टॉप से देखोगे तो क्या दिखेगा, टॉप से आपको सिर्फ उसका ऊपर का दिखेगा कि क्या है। तो टॉप से आपको शू जो है, जो आपको दिखेगा वो वाला कौन सा पोर्शन होगा, ये जो ऊपर वाला है सिर्फ ये।
ये आपको दिखेगा ये, ये वाला पोर्शन। तो इस तरह से आप उनको ड्रॉ कर सकते हो। किसी और चीज़ के लिए आपको ड्रॉ करना है तो वो भी आप कर सकते हो। Now the park behind Gappu's house. अब गप्पू के हाउस के पीछे एक पार्क है, ये हाउस है और ये इसके पीछे एक हाउस पार्क दिया है। यहाँ पर अलग अलग चीज़ें हैं। Do you remember the park Gappu behind Gappu's house? अब जब वो जैसे जैसे ऊपर गया था तो उसको अलग अलग चीज़ें दिखनी शुरू हुई थी, तो वहाँ पर ये पार्क भी था। और ये क्या है, उसकी बड़ी पिक्चर है। Here it is a bigger picture of the park. Look at it carefully and answer the following question. अब यहाँ पर कुछ क्वेश्चन दिए हैं। Mark the nearest gate, sorry mark the gate nearest to the sweet shop. अब स्वीट शॉप के पास कौन सा गेट जो है सबसे पास में? देखो अलग अलग गेट है, A B C and D. तो ये है आपके स्वीट शॉप। सो सबसे पास में कौन सा गेट है? A. Which gate is nearest to Gappu house? अब गप्पू का हाउस ये है, उसके घर के पास कौन सा गेट है? C. If you enter from gate B, अगर आप यहाँ से एंटर करते हो, ओके, द ग्रीन बेंच, ये वाला बेंच कहाँ है आपके लेफ्ट में और राइट में? देखो अगर आपने यहाँ से एंटर किया तो ये आपका लेफ्ट है और ये राइट है, तो कौन से में होगा? लेफ्ट साइड में। Now when Suhasini enter the park the flower bed was to right. अब जब सुहासिनी ने एंटर किया तो उसके जो है फ्लावर बेड जो दिखाई दे रहा है ये वाला, उसके राइट में था। देखो यहाँ से एंटर कर रहे हैं तो ये साइड लेफ्ट है, अब यहाँ से एंटर करेंगे तो क्या हो जाएगा? राइट। सो मीन्स उसने कहाँ से एंटर किया है? डी गेट से। Now which of this is the nearest to you if you enter from C gate? अगर आप सी से एंटर करते हो, यानी कि इस गेट से अगर आप एंटर कर रहे हो तो कौन सी चीज़ आपके पास है? Basketball court, flower bed, green bench और शीशा। तो कौन सी चीज़ आपके पास में है? देखो बास्केटबॉल कोर्ट यहाँ है, दूर है, ये भी दूर है, ये भी दूर है, शीशा कहाँ है? बिल्कुल पास में शीशो। सो कहाँ कौन सी चीज़ सबसे पास में रहेगी आपकी? शीशो जो है सबसे पास रहेगा। सो, आज के लिए हम यही करेंगे। ये बाकी के क्वेश्चंस या बाकी का जो चैप्टर रह गया हाफ वो हम करेंगे बाद में। So that's all for today, thank you.